Hello friends, मैं अनामिका, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं दिवाली स्पेशल नमक पारे की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये हर घर में दिवाली में बनाई जाती है। हम इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताएंगे। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं और बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना मत भूलिए। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। नमक पारे बनाने के लिए हम एक बड़ा सा बॉल लेंगे, इसमें हम मैदा डालेंगे। तो यहाँ पे हमने 200 ग्राम मैदा लिया है। मैदे को हम अच्छे से छान लिए हैं। अब हम इसमें आधा कटोरी रवा यानी कि सूजी डालेंगे। आपके पास मोटा बारीक वाला जो भी हो उसे डाल दीजिए। इससे क्या होता है, नमक पारे कुरकुरे होते हैं। इसमें हम 1 चम्मच नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, ज़्यादा नमकीन नहीं करना होता है, हल्का सा नमकीन फ्लेवर आने लायक नमक डाला जाता है। अब हम उसमें 1 चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को हमने साफ करके हथेली पे मसल लिया है। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम हाथ से ऐसे मिक्स कर लेंगे और इसमें एक ऐसे गड्ढा सा बना लेंगे। अब हम इसमें आधा कटोरी रिफाइंड ऑयल डालेंगे और हथेलियों से इसे मैसेंगे। इसे हम मोइन कहते हैं। ये डालना बहुत ज़रूरी है, तभी अपना नमक पारा जो है वो नमकीन और खास्टा बनेगा। तो ऐसे हम इसे अच्छे से मसलेंगे। मोइन को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो मोइन की एक अच्छी पहचान है, मैदे में जब हम तेल डाल के मिस लेंगे उसके बाद हम हथेली से ऐसे मुट्ठी बांधेंगे। आप देख सकते हैं ये अपना अच्छे से बंध जा रहा है। तो ये भी परफेक्ट मेजर बताता है। और वैसे हम 500 ग्राम मैदा में 100 ग्राम तेल डालते हैं तो भी अपना मोइन परफेक्ट होता है। तो हमने मोइन मैस लिया। अब हम इसमें पानी डाल के आटा गूंदेंगे। तो हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो ये गीला हो जाएगा, फिर तो नमक पारे बनाने में दिक्कत आएगी।
हथेलियों पे हम थोड़ा थोड़ा पानी लेंगे और ऐसे फैलाते हुए मैदे को अच्छे से गूंदेंगे। हमें इसे ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होने देना है। हमने 3 बार हथेली में लेके 3 चुल्लू पानी डाला तो ये मैदा अपना अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम ऐसे मुट्ठी बना के इसे मसल मसल के सॉफ्ट करेंगे। हमने मसल मसल के आटा को अच्छे से गूंद लिया है। आपको दिखा दे रही हूँ, ये ना ज़्यादा हार्ड है ना ज़्यादा सॉफ्ट है। तो हमें ऐसे ही डो चाहिए नमक पारे के लिए। अब हम हथेली में थोड़ा सा तेल लेंगे और इसे ग्रीस कर लेंगे और इसे हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे रेस्ट करने के लिए। इससे क्या होगा, मैदा अपना अच्छे से फूल जाएगा। फिर हम इसे बेलेंगे तो अच्छे शेप में नमक पारे तैयार होंगे। तो चलिए हम इसे कवर करके आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। आधा घंटा हो चुका है। चलिए हम एक बार डो को चेक कर लेते हैं। तो हम कवर हटा देंगे, डो को हम निकाल लेंगे। प्लेटफॉर्म पे ही हम इसे अब एक बार नीट करेंगे। तो ये अपना एकदम क्लीन प्लेटफॉर्म होना चाहिए, तभी हम उस पे निकालेंगे। अब हम दोनों हाथ से इसे एक बार ऐसे अच्छे से मसल लेंगे। हमने प्लेटफॉर्म पे ही नमक पारे के डो को अच्छे से मसल लिया है। अब हम इसके 2 टुकड़े कर लेंगे। एक टुकड़ा हम रख देते हैं, बाद में बनाएंगे। दूसरे का हम एक अच्छा सा लोई तैयार करेंगे। तो ऐसे हम एक लोई तैयार करेंगे। प्लेटफॉर्म को थोड़ा सा ग्रीस करेंगे क्योंकि इसमें ऑलरेडी तेल डाला हुआ है। अब हम एक बेलन की मदद से इसकी एक पतली सी रोटी जैसे तैयार करेंगे। तो ये मैदा है, आप जिस शेप में फैलाना चाहें फैल जाता है। हमने लोई को एक पतली सी रोटी के बराबर बेल लिया है। तो इसकी थिकनेस दिखा देती हूँ आपको। इतनी ही पतली हमें बेलनी है, ना ज़्यादा पतली है ना मोटी है, यानी कि हम लोग भाखरी जैसे बनाते हैं उतना ही मोटा इसे बेलना है। अब हम एक चाकू की मदद से इसके किनारे को हटा लेंगे। ये वेस्ट नहीं करना है, इसे हम दूसरे लोई में यूज कर लेंगे।
तो जो टेढ़ा मेढ़ा है उसे हम काट के हटा लेंगे। अब हम इसकी कटिंग करते हैं। तो हमें इतनी पतली पतली साइज की नमक para बनाना है। तो हमने पहले लंबा लंबा ऐसे काट लिया है। अब हम दूसरे साइड से ऐसे काटेंगे। तो ऐसे हम छोटे छोटे इसमें काटेंगे। आप अपने मनपसंद का थोड़ा छोटा बड़ा कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने नमक पारे को कैसे काटा है, एकदम छोटे छोटे साइज में काटा है। आप अपने मनपसंद साइज का काटिए। अब हम सबको एक प्लेट में उठा लेंगे। ये एकदम आसानी से उठ जाता है। हमने एक बैच के लिए पीसेस तैयार कर लिए हैं। चलिए हम गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। गैस पे तेल गरम होना है तो कितना गरम होना है वो भी आपको ध्यान रखना है। ज़्यादा हीट नहीं करना है हमें। हम एक पीस डाल के आपको दिखा रहे हैं। हमने ये नमक para डाला तो तेल से हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं। ये तैर के डायरेक्ट ऊपर नहीं आता है। तो ऐसे ही हमें तेल गरम चाहिए। ज़्यादा गरम हुआ तो ये ऊपर से जल के अंदर से कच्चा रह जाएगा। अब ऐसे ही हम मीडियम तेल में धीरे धीरे नमक पारे को छोड़ देंगे। एक बार में जितना आ सकेगा हम इसमें छोड़ देंगे। तेल है, थोड़ा सावधानी से आप छोड़िएगा। हमने तेल में इसे छोड़ दिया है। अभी हमें 2 से 3 मिनट तक इसे छूना नहीं है। जब ये तैर के ऊपर आ जाएगा, गैस को एकदम स्लो फ्लेम पे हमें रखना है, तभी ये नमक पारे जो है अच्छे से क्रिस्पी होंगे। तो 2 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं एक साइड से इसका कलर। तो हम छड़ने की मदद से धीरे धीरे इसे उलट लेंगे। अगर आपको लगता है कि तेल ज़्यादा ठंडा हो गया है तो आप हल्का सा गैस तेज करके तेल को हीट कर लीजिए और फिर स्लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई कीजिए।
10 से 12 मिनट उलट उलट के फ्राई करने के बाद आप देख सकते हैं नमक पारे का कलर कितना बढ़िया हो गया है, ये क्रिस्पी भी दिखने लगा है। तो चलिए हम इसे निकाल लेते हैं। इसे हम झड़नी पे ऐसे टेढ़ा करते हुए एक्स्ट्रा तेल गिरने देंगे और एक प्लेट में इसे निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर, और ये ठंडा होने पे क्रिस्पी होगा तो हम आपको तोड़ के भी दिखाएंगे। ये दिवाली स्पेशल नमक पारा तैयार है। तो चलिए हम सेम प्रोसेस से दूसरा बैच भी फ्राई कर लेते हैं। गैस का फ्लेम एकदम स्लो रखना है। एक एक नमक पारे को हमें तेल में छोड़ देना है। ऐसे जितना आ सके हम डालेंगे और इसे हम आराम से एक साइड से 2 से 3 मिनट सीखने के बाद टर्न करेंगे। तो आप देख सकते हैं हम एक एक करके सारे बैच को फ्राई कर लिए हैं। कितना बढ़िया अपने नमक पारे तैयार हुए हैं। बनाना कितना आसान, दिखने में सुंदर, खाने में टेस्टी। नमक पारे बनकर तैयार है। आपने देख लिया इसे बनाना कितना आसान है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है, एकदम सॉफ्ट। ये तो 15 दिन तक आराम से आप एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं और नाश्ते में ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिखना मत भूलिए। धन्यवाद।